हेलो गाइस, आज के लेक्चर में हम पाइथन लेक्चर सीरीज के Chapter 1 के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ने जा रहे हैं। ये वो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जिनमें से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए, explain about algorithm and it characteristics, यानी आपको एल्गोरिथम के बारे में बताना है और उसकी विशेषताएं बतानी है। दूसरा क्वेश्चन है, how to write algorithm with example. आपको एग्जाम्पल के द्वारा एल्गोरिथम को लिखना है, आप इसमें कोई सी भी एल्गोरिथम लिख सकते हैं। और तीसरा क्वेश्चन आता है एडवांटेज ऑफ एल्गोरिथम। अब बात ये आती है कि ये तीनों क्वेश्चन है तो हम इनके आंसर्स कहाँ से प्रिपेयर करेंगे। इनके आंसर्स स्टूडेंट्स प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, मैं आपको बताती हूँ। जब आप प्लेलिस्ट ओपन करेंगे पाइथन लेक्चर सीरीज की तो आपको Chapter 1 इंट्रोडक्शन टू programming नाम का ये टॉपिक मिलेगा जिसके में, जिसमें एल्गोरिथम मेंशन है। ये सेकंड नंबर का लेक्चर है, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है सेकंड नंबर का वीडियो, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको मिल रहा है व्हाट इज एल्गोरिथम। जो क्वेश्चन था आपका कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ एल्गोरिथम, वो देखिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा। पहला था ना कि एल्गोरिथम के बारे में बताइए और कैरेक्टरिस्टिक्स बताइए उसकी, तो ये दोनों क्वेश्चंस देखिए आपके यहाँ से कवर हो रहे हैं दोनों पॉइंट से। और जो तीसरा था एडवांटेज ऑफ एल्गोरिथम, तो ये भी आपको एल्गोरिथम के टॉपिक में मिल जाएगा। जब आप ये वीडियो लेक्चर देखेंगे तो आपको यहाँ पे एल्गोरिथम के एडवांटेज और डिसएडवांटेज मिल जाएंगे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अब बात आती है फ्लो चार्ट की। तो हमने यहाँ पे बोला है explain flow chart, what is advantage and disadvantage of flow chart. Flow chart के लिए आपको प्लेलिस्ट में से थर्ड नंबर का लेक्चर ओपन करना होगा। थर्ड नम-, थर्ड नंबर के लेक्चर में आपको फ्लो चार्ट मिल जाएगा, ठीक है। जो आपके क्वेश्चन में पूछा गया है वो ये है advantage and disadvantage of flow chart, ठीक है। तो यानी ये जो क्वेश्चन है इसमें आपको थोड़ा सा फ्लो चार्ट के बारे में बताना है और आपको फ्लो चार्ट के एडवांटेज और डिसएडवांटेज बताने हैं। ये आपको फ्लो चार्ट नाम के वीडियो लेक्चर में मिल जाएगा जो कि थर्ड नंबर का लेक्चर है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ है, सबसे पहला topic what is flow chart और सबसे लास्ट में advantage and disadvantage of flow chart. तो ये दोनों पॉइंट्स आपको इस वीडियो लेक्चर के अंतर्गत मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट में देखिएगा, प्लेलिस्ट में बड़े आराम से आपको सारी चीजें मिल जाएंगी। आगे बढ़ते हैं। तो अब हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन आता है एक्सप्लेन अबाउट मशीन लैंग्वेज। दूसरा क्वेश्चन आता है explain about high level language, write the advantage and disadvantage of high level language. ये दोनों क्वेश्चंस आपको नंबर फोर के लेक्चर में मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट में नंबर फोर का लेक्चर अवेलेबल है। वहाँ पे देखिए आपको मशीन लेवल लैंग्वेज, असेंबली और हाई लेवल लैंग्वेज तीनों के बारे में अच्छे से जानकारी मिल जाएगी। कैसे परीक्षा में पॉइंट्स लिख कर आना है वो भी आपको मिल जाएंगे। वो इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है। जिस भी मीडियम के आप स्टूडेंट्स हैं आप उस मीडियम के लिए अपने नोट्स प्रिपेयर कर लीजिएगा लेक्चर्स वीडियो को देखकर। और फिर आपको एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज भी मिल जाएंगे इन सभी लैंग्वेज के, machine, assembly and high level language. ठीक है, अब यहाँ पे जो असेंबली है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता। यदि आपके पास टाइम कम है, एग्जाम करीब है, तो आप मशीन और हाई लेवल लैंग्वेज के बारे में पढ़ लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। तब बोल रहा है वो question, what is programming language, explain about Fortran and Python programming language. ठीक है, यहाँ पे हमको ये बताना है कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है और साथ ही साथ में दो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज इसने पूछी है, Fortran and Python programming language. ये दो लैंग्वेज ही आपके इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और ये दोनों लैंग्वेज आपको नंबर सिक्स लेक्चर में मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट में नंबर सिक्स लेक्चर अवेलेबल है और इसका जो नेम है वो है सम प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस। ठीक है, सम प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में आपको देखिए यहाँ पे फोर्ट्रेन लैंग्वेज मिल रही है और यहाँ पे आपको पाइथन लैंग्वेज मिल रही है। ये दोनों लैंग्वेज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। ठीक है, और ये जो पूछा है ना व्हाट इज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, यानी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होता है, तो इसका आंसर तो आप जब ये वाला चैप्टर पढ़ोगे ना फोर्थ नंबर का, यहीं से आपको आंसर मिल जाएगा कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती क्या है। ठीक है, और ये जो फोर्ट्रेन और python programming लैंग्वेज है ये आपको नंबर सिक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो आता है आपका explain about compilation and also explain assembler, compiler and interpreter. ठीक है, अब आपको कंपाइलेशन के बारे में बताना है, असेंबलर के बारे में बताना है और कंपाइलर एंड इंटरप्रेटर। इस क्वेश्चन में आपको कंपाइलेशन के बारे में बताना है कि कंपाइलेशन क्या होता है और उसके साथ साथ में आपको असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर तीनों के बारे में बताना है। साथ ही साथ में फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जिसमें पूछा गया है write short notes on linker and loader. आपको यहाँ पे लिंकर और लोडर के शॉर्ट नोट्स बताने हैं। इसके लिए आपको नंबर सेवन्थ का लेक्चर ओपन करना होगा। यहाँ पे पाइथन कंपाइलेशन की बड़ी आसान सी और बहुत अच्छी प्रक्रिया बताई गई है। थोड़ा डीप में भी बताया गया है क्योंकि कंपाइलेशन अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, तो आप यहाँ से कंपाइलेशन को अच्छे से पढ़िएगा, समझिएगा, नोट्स बनाइएगा। साथ ही साथ में असेंबलर, इंटरप्रेटर, कंपाइलर और लिंकर, लोडर, ये सब भी आपको इस वीडियो लेक्चर में मिल जाएगा।
आगे बढ़ते हैं तो अब क्वेश्चन आता है explain basic model of computation. अब आपको कंप्यूटेशन का बेसिक मॉडल यहाँ पर बताना है। तो कंप्यूटेशन का बेसिक मॉडल तो आपको नंबर फर्स्ट वीडियो लेक्चर में ही मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे बेसिक मॉडल ऑफ कंप्यूटेशन बड़ी आसानी से बड़े अच्छे शब्दों में बताया गया है, लाइव एग्जाम्पल के द्वारा बताया गया है। तो आप इस लेक्चर को अच्छे से देखिएगा और अपने नोट्स प्रिपेयर कीजिएगा। नेक्स्ट आता है आपका describe testing and explain type of testing methods, यानी आपको टेस्टिंग के बारे में बताना है और आपको डिफरेंट टाइप ऑफ टेस्टिंग्स यहाँ पर बताना है। इसके लिए आप एट्थ नंबर का लेक्चर देखिएगा। यहाँ पे सॉफ्टवेयर टेस्टिंग मीन्स टेस्टिंग के बारे में काफ़ी अच्छे से बताया गया है और टेस्टिंग के कुछ प्रकार भी होते हैं, वो प्रकार भी आपको यहाँ पे एट्थ नंबर के वीडियो लेक्चर में बताए गए हैं। फिर क्वेश्चन आता है आपका व्हाट इज डॉक्यूमेंटेशन. ओके, इसके लिए आपको नाइन्थ नंबर का लेक्चर देखना होगा और नाइन्थ नंबर के लेक्चर में यहाँ पे डीबगिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन दोनों के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो क्वेश्चन है जो आपका है वो है डॉक्यूमेंटेशन का, तो इसमें से यदि आपके पास समय कम है तो डीबग को स्किप करके आप यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन को पढ़ लीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये थे आपके Chapter 1 के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इन्हीं क्वेश्चन में से आपको एक क्वेश्चन अपने एग्जाम में ज़रूर मिल जाएगा, क्योंकि ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इन्हीं क्वेश्चन में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। तो, तो इनको अच्छे से आप प्रिपेयर कीजिएगा। वीडियो लेक्चर में सारे वीडियो लेक्चर में सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। आपको यहाँ भी कोई चीज़ समझ में नहीं आती है आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं आपके कमेंट बॉक्स में पूछे गए क्वेश्चन का आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। यदि आपको कहीं पे कोई डाउट आता है, कोई दिक्कत आती है, वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। ओके, और जितने भी वीडियो लेक्चर्स फर्स्ट चैप्टर के लिए बनाए हुए हैं आप उनको भी कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं कि वो आपके लिए हेल्पफुल है या नहीं है। ओके फ्रेंड्स, लेक्चर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और यदि आप नए जुड़े हैं, फर्स्ट टाइम आए हैं वीडियो लेक्चर में, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, निकल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।